दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि आप अपना पैन कार्ड को किस प्रकार से ट्रैक कर पाएंगे। अगर दोस्तों आपने पैन कार्ड के लिए फॉर्म अप्लाई करवा दिया है और आपको रिसीविंग जो कि मिल गया है, अगर आप रिसीविंग से अपना पैन कार्ड पता करना चाहते हैं कि आपका पैन कार्ड अभी कहाँ पे है, तो यहाँ से आप इस वीडियो को देखकर बड़ी आसानी से घर बैठे मोबाइल से अपना पैन कार्ड को ट्रैक कर पाएंगे, यानी अपने पैन कार्ड का स्थिति जो कि चेक कर पाएंगे कि आपका पैन कार्ड बना है अभी या नहीं बना है। अगर नहीं बना है तो कहाँ तक आपका पैन कार्ड का प्रोसेस पहुँचा है, आपका पैन कार्ड कब तक बन जाएगा, सारा कुछ प्रोसेस हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बात करिएगा, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो हम आप सभी के लिए टाइम टू टाइम लाते रहते हैं। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हेल्पफुल जानकारी हम आपको सबसे पहले इस चैनल इस वीडियो के माध्यम से जो कि देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से आप अपने पैन कार्ड को मोबाइल से ट्रैक कर पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको इस साइट पे आ जाना है, इसका डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। यूटीआई का हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ट्रैक पैन कार्ड। तो यहाँ पे ट्रैक पैन कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको नीचे लिंक दिया गया है। यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बार आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों आप यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोसेसिंग हो रहा है पेज, यहाँ पे थोड़ा नेट का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे ट्रैक पैन कार्ड जो कि यहाँ पे पोर्टल ओपन हो गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, जो रिसीविंग में एप्लीकेशन नंबर दिया होता है, जो एनरोलमेंट नंबर होता है, उस नंबर को यहाँ पे इस बॉक्स में फिलअप कर देना है जो आपको रिसीविंग दिया गया है पैन कार्ड अप्लाई करने के बाद। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना डेट ऑफ बर्थ जो भी सिलेक्ट कर लेना है, इंटर कर लेना है जो पैन कार्ड रिसीविंग पे दिया होता है। उसके बाद यहाँ पे इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिलअप कर देंगे। तो दोस्तों चलिए सभी स्टेप को हम एक बार फिलअप कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर यानी कूपन नंबर को इंटर कर देना है। जो भी आपको रिसिप्ट प्राप्त हुई है पैन कार्ड अप्लाई करने के बाद, उस रिसिप्ट पे आपको एप्लीकेशन नंबर ऊपर मिल जाएगा, यानी कूपन नंबर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन नंबर इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर लेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आधार कार्ड पे रिसीविंग पे जो डेट ऑफ बर्थ होता है जो दिया गया है उसको यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। तो हम यहाँ पे ओपन करके कैलेंडर से अपना जो कि डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। जो भी कैप्चा है स्मॉल लेटर में है तो स्मॉल लेटर में फिलअप करेंगे, अगर दोस्तों कैपिटल लेटर में है तो कैपिटल लेटर में ही आपको कैप्चा को भर देना है। कैप्चा को भरने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्च का। तो हम फटाफट से सबसे पहले कैप्चा को फिलअप कर लिया हूँ, सर्च पे क्लिक कर देंगे, थोड़ा पेज प्रोसेसिंग लेगा। उसके बाद ये और यहाँ पे आपका जो भी स्टेटस है ओपन होकर के आ जाएगा, ये और पैन कार्ड एप्लीकेशन स्टेटस। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपका कूपन नंबर हो गया, एप्लीकेशन जो कि टाइप मिल जाएगा देखने के लिए, आपका एप्लीकेशन नंबर नेम जो होता है वो दिख जाएगा। यहाँ पे सारा स्टेप आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपका पैन कार्ड जो कि इशू हो गया है, आपका पैन कार्ड कब इशू हुआ है इस बारे में जानकारी आपको यहाँ पे सारी जो कि मिल जाएगी। तो यहाँ पे सारा स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका जो पैन नंबर है वो यहाँ पे शुरू के जो आपको दो डिजिट के देखने के लिए मिल जाएंगे। और दोस्तों इधर आपके जो दो डिजिट के पैन नंबर है लास्ट के भी देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों अगर आपका पैन कार्ड अभी तक इशू नहीं हुआ है तो किस प्रकार से शो होगा उसके बारे में भी हम बताएंगे। तो यहाँ पे बैक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम वो पैन कार्ड का एप्लीकेशन नंबर डालेंगे जो अभी तक इशू नहीं हुआ है, यानी अभी तक पैन कार्ड जो कि बना नहीं है। तो उसको हम यहाँ पे जो भी कूपन नंबर है, अकाउंट नंबर है, एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे आपको इंटर कर लेना है। तो यहाँ पे हम इंटर कर लेते हैं जो अभी पैन कार्ड जो कि जारी नहीं हुआ है, यानी अभी तक नहीं बना है, तो वो पैन कार्ड हम आपको दिखाने वाले हैं। तो उसका स्टेटस किस प्रकार से शो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने एप्लीकेशन नंबर यानी कूपन नंबर इंटर कर दिया। यहाँ पे हम डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी डेट ऑफ बर्थ है अपने पर्ची से ही डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपके रिसीविंग में डेट ऑफ बर्थ दिया, दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम फटाफट से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेंगे। तो डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो कैप्चा दिया गया है उस कैप्चा को भी आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। आप जैसे जिस प्रकार से पहले आपने सर्च किया था सारा प्रोसेस सेम रहने वाला है। तो सेम सेम प्रोसेस आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो हम यहाँ पे कैप्चा को भी फिलअप कर लेंगे पूर्व की भांति, जो पहले हमने पहले वाली रिसीविंग में जो कि दिया हुआ था उसी प्रकार से आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे और प्रोसेसिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों जो स्टेटस है इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अभी इनका जो पैन कार्ड है वो अंडर रिव्यू में है, यानी आप देख पाएंगे यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन नंबर है, जो, जो भी एप्लीकेशन अंडर आधार जो कि ऑब्जेक्शन में है, तो यहाँ पे अभी तक इनका जो भी जांच हो रहा है, अभी तक इनका जो कि पैन कार्ड नंबर जो अलाट नहीं हुआ है, नहीं इनका पैन कार्ड अभी बना है। तो इस प्रकार से आप जो कि आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपका पैन कार्ड बना है या नहीं बना है। तो इस प्रकार से बड़ी आसानी से अपना पैन कार्ड नंबर को ट्रैक कर पाएंगे, यानी आप अपना पैन कार्ड देख पाएंगे कि आप पैन, आपका पैन कार्ड अभी बना है या नहीं बना है। तो दोस्तों यह जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आई तो नीचे comment में हमें ज़रूर मेंशन करिएगा और वीडियो को प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट।